नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। अगर आप एक CSC VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, तो अब आप सभी को अपनी CSC ID के माध्यम से वार्षिक शुल्क पाँच सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक आपको अपनी CSC वॉलेट से कटाने होंगे। यहाँ पर CSC के माध्यम से सभी VLE को नोटिफिकेशन ईमेल के जरिए भेज दिया गया है। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, मैं इस इमेज को अपने साइट पे लगा दूंगा, आप लोग इसको देख सकते हैं, जहाँ पे साफ-साफ बताया गया है, प्रिय VLE आपको अवगत कराना है कि ई डिस्ट्रिक्ट 3.0 परियोजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश सरकार तथा डीएसपी संस्था से हुए अनुबंध के शर्तानुसार प्रत्येक जन सेवा केंद्र से वार्षिक सेवा शुल्क पाँच सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये के रूप में लिए जाना निर्देशित है, जिसके क्रम में आपको सूचित किया जाता है कि लिए गए निर्णय के अनुसार आपको ई डिस्ट्रिक्ट ID के सापेक्ष कैलेंडर सन 2024 के लिए न्यूनतम सेवा पाँच सौ रुपये प्लस जो टैक्स है उसका भुगतान आपको अपने CSC वॉलेट से करना होगा। अतः अगर आप चाहते हैं कि आपकी ई डिस्ट्रिक्ट ID में असुविधा ना आए, आपकी ID बंद ना हो, तो ऐसे में आपको आज ही जो शुल्क बताया गया उस शुल्क को अपने CSC ID से पेमेंट करना होगा। तो जितने भी हमारे CSC VLE भाई हैं जो कि ई डिस्ट्रिक्ट चला रहे हैं CSC उत्तर प्रदेश का, तो आप सभी को अब पाँच सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक का जो वार्षिक शुल्क है आपको अपनी CSC वॉलेट से कटाना होगा। यहाँ पर लिंक भी दिया गया है। हालांकि मैं आज की इस वीडियो में पूरा प्रोसेस कंप्यूटर के माध्यम से दिखाने वाला हूं कि किस प्रकार से आपको अपनी CSC ID में लॉगिन करना है और किस प्रकार से आपको अपनी ई डिस्ट्रिक्ट का जो वार्षिक शुल्क है उसको पेमेंट करना है। इसकी कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में आप सभी को मिलने वाली है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, अन्यथा अगर आप शुल्क पे नहीं करते हैं तो ऐसे में जो आपकी ID है इसको बंद कर दिया जाएगा और फिर आप उस सर्विस का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो अगर आप एक CSC VLE हैं और आप चाहते हैं कि आपकी ID निरंतर चलती रहे, तो ऐसे में आपको इस फीस का भुगतान करना अनिवार्य है। चलिए ले चलता हूं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर, वहां पे ले चलकर आपको कंप्लीट जानकारी देते हैं और किस प्रकार से पेमेंट को भुगतान करना है, पेमेंट कटाना है, इसके विषय में जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों CSC ई डिस्ट्रिक्ट का पेमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी ID पासवर्ड से डिजिटल सेवा पोर्टल के अंदर लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने से पहले मैं आपको जो ईमेल आया है अपने ईमेल को भी यहाँ पर खोल के दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे देख पाएंगे ये ईमेल मुझे आज सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट पे आया है। इस ईमेल में साफ-साफ लिखा है, ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना अंतर्गत वार्षिक सेवा शुल्क लिए जाने के संबंध में आवश्यक सूचना। इस प्रकार से आप सभी CSC VLE को मेल आया होगा अगर आप CSC का ई डिस्ट्रिक्ट ID चला रहे हैं, और अगर नहीं चला रहे हैं तो किस प्रकार से आपको नया CSC ई डिस्ट्रिक्ट ID मिलेगा, इसके विषय में भी जानकारी आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। तो यहाँ पे देख पाएंगे जो भी आपका नाम है, जैसे कि हमारा नाम राजन है, तो यहाँ बताया गया है प्रिय राजन आपको अवगत कराना है कि ई डिस्ट्रिक्ट 3.0 परियोजना अंतर्गत उत्तर प्रदेश सरकार तथा डीएसपी संस्था से हुए अनुबंध की शर्तानुसार प्रत्येक जनसेवा केंद्र से वार्षिक शुल्क पाँच सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये के रूप में लिए जाना निर्देशित है, जिसके क्रम में आपको सूचित किया जाता है कि निर्णय के अनुसार आपको जारी ई डिस्ट्रिक्ट आईडी के सापेक्ष कैलेंडर वर्ष 2024 के लिए न्यूनतम सेवा शुल्क आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपये से लेकर जो भी टैक्स है वो आपको भुगतान करना पड़ेगा। और ई डिस्ट्रिक्ट में असुविधा से बचने के लिए आज ही आपको उपरोक्त सेवा शुल्क की कटौती निम्नलिखित माध्यम से करना है। तो यहाँ पे ये इन्होंने लिंक दिया है, इस लिंक के माध्यम से डायरेक्ट भी हम पेमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पे इन्होंने हमें एक मैनुअल जो है यूजर लिंक दिया है, तो यहाँ पे ये पीडीएफ इन्होंने दिया है कि आप लोग इसको देखकर पेमेंट कर सकते हैं। हालांकि हमें इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, मैं आपको फिजिकली दिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको यहां से हम काट देंगे और हम अपनी आईडी के अंदर इसके अंदर लॉगिन हो जाएंगे। अब लॉगिन हो जाने के बाद आपको यहां पर दिख जाता है सर्विसेज, आपको सर्विसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। आप सभी के सामने ये सर्विसेज वाला डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको सर्च का एक आइकन दिख रहा है, आपको सर्च वाले आइकन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है ई डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। इस प्रकार से आपको सर्च करना है ई डिस्ट्रिक्ट। इतना सर्च करोगे आप सभी के सामने ई डिस्ट्रिक्ट का जितना भी सर्विस है आपकी स्क्रीन पर शो हो जाएगा। अब आपको स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ आप सभी को एक ऑप्शन दिखाई देगा e district registration CSC e governance Uttar Pradesh e district. आपको इसी वाले ऑप्शन पे यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है क्लिक here, आपको क्लिक here वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको मिलता है लॉगिन विथ डिजिटल सेवा कनेक्ट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इतना क्लिक करने के बाद जो भी आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। इसके बाद हमें स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहां आपको प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, जहां पे देख सकते हैं लिखा हुआ है VLE registration renewal e district Uttar Pradesh. यहाँ पे आपका जो भी डिटेल है, आपकी जो रजिस्ट्रेशन ID है, आपका CSC ID है, आपका मोबाइल नंबर है, आपका जो भी विलेज है, जो भी आपकी CSC ID है या फिर आपका जो ई डिस्ट्रिक्ट ID है, सभी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब सीधा आपको यहाँ पे प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको सीधा ले जाएगा CSC पेमेंट पेज पे। यहाँ पे इस प्रकार से अभी जो है ये कुछ टेक्निकल एरर होने के कारण पेमेंट पेज पे नहीं ले जा रहा है, क्योंकि ये अभी अभी सुबह सुबह अपडेट आई थी। तो आपको पता है जब भी कुछ नई चीज़ें CSC के अंदर इंक्लूड की जाती है तो उसमें इस प्रकार से प्रॉब्लम आना आम बात है। खैर कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से हम इसको बैक मारते हैं और इस प्रकार से आप सभी के सामने पेज आ जाएगा। तो यानी कि प्रोसीड आप यहाँ करेंगे तो सीधा आपके पेमेंट पेज पे ले जाएगा, यानी कि CSC वॉलेट से आपको अपना CSC ID का पासवर्ड डालना है और आपको अपना वॉलेट का पिन डालना है, तो आपका पेमेंट हो जाएगा और आपकी CSC ID, sorry e district ID जो है वो रिन्यूअल हो जाएगी। लेकिन अगर आप एक नए CSC VLE हैं और आपको डिस्ट्रिक्ट ID नहीं मिला हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ आपको ऑप्शन दिख जाता है न्यू रजिस्ट्रेशन, आपको इस न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे देखेंगे लिखा है new registration e district Uttar Pradesh, आपका नाम और आपका मोबाइल नंबर और आपका ईमेल आईडी पहले से ही रहेगा। यहाँ पे आपका स्टेट आपको सिलेक्ट करना है, यानी स्टेट आपका ऑटोमेटिक सिलेक्टेड रहेगा, आपका डिस्ट्रिक्ट सिलेक्टेड रहेगा। अब यहाँ पे जो भी आपका ब्लॉक है वो ब्लॉक आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका ब्लॉक है। इसके बाद यहाँ पर फिर आपको अपना जो भी आपका ग्राम पंचायत है वो अपनी ग्राम पंचायत आपको सिलेक्ट करनी है। जो भी आपका विलेज है वो विलेज सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे पूछ रहा है कि आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं ई डिस्ट्रिक्ट में, अगर हैं तो यस पे क्लिक करेंगे और वो ई डिस्ट्रिक्ट आईडी देंगे, और अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे और सीधा आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से आपका इस रेफरेंस जनरेट हो जाएगा और जैसे ही आप पे नाउ पे क्लिक करोगे तो सीधा आपके CSC wallet payment page पे ले जाएगा, जहां पर आपका पाँच सौ रुपये का पेमेंट होगा और पेमेंट होने के बाद आपको स्लिप मिल जाएगा और सात से पंद्रह दिन में आपका जो ई डिस्ट्रिक्ट आईडी है वो जनरेट होके आपके ईमेल आईडी पे आ जाएगा। और उसके बाद फिर आप लोग जो है गूगल पे सीधा सर्च करेंगे यूपी ई डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, इस प्रकार से सर्च करेंगे यूपी ई डिस्ट्रिक्ट और इसके बाद यहाँ पर जो गवर्नमेंट का ऑफिशियल साइट है e district government of Uttar Pradesh, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ई डिस्ट्रिक्ट का जो ऑफिशियल साइट है आपकी स्क्रीन पर ओपन हो जाएगा और फिर यहाँ पर आपको मिलता है ई डिस्ट्रिक्ट लॉगिन का, ठीक है। तो यहाँ पे आप ई डिस्ट्रिक्ट लॉगिन पे क्लिक करोगे, जैसे ही डिस्ट्रिक्ट लॉगिन पे क्लिक करेंगे लॉगिन पेज आपकी स्क्रीन पर शो हो जाएगा। अब यहाँ आपको सिलेक्ट लॉगिन टाइप पे क्लिक करना है। इस प्रकार से CSC डिस्ट्रिक्ट यूजर को सिलेक्ट करना है। आपकी CSC ई डिस्ट्रिक्ट यूजर को सिलेक्ट करने के बाद जो भी आपका ई डिस्ट्रिक्ट आईडी आपके ईमेल पे आए वो डालेंगे, आपका जो भी पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा कोड यहाँ डालेंगे और सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप लोग सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं तो आप देख पाएंगे आप अपनी आईडी के माध्यम से इसके अंदर लॉगिन हो जाएंगे। जो भी सर्विसेज है सभी सर्विसेज यूज कर सकते हैं। यहाँ से राशन कार्ड बना सकते हैं, खतौनी की नकल वगैरह सब कुछ प्रिंट कर सकते हैं और यहाँ से आय, जाति, निवास, हैसियत, दिव्यांग सभी प्रकार के प्रमाण पत्र आप लोग यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, बना सकते हैं। यहाँ पे आपका नाम और यहाँ पे CSC के अंदर इस प्रकार से लिखा रहेगा। आप चाहें तो यहाँ से अपना चेंज पासवर्ड पे क्लिक करके पासवर्ड को भी चेंज कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग अपनी ई डिस्ट्रिक्ट आईडी के लिए रिन्यूअल कर सकते हैं, नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आईडी मिलने के बाद लॉगिन कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे से समझ गए हैं और अगर इसके अलावा कोई और जानकारी आप सभी को चाहिए तो फटाफट कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करके ऑन कर लीजिए ताकि आप इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देख पाएं। चलिए मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में। धन्यवाद।